नमस्कार प्यारे साथियों, मेरा नाम Shifali है। मैं मेरे YouTube channel Hindi Pathshala में आपका स्वागत करती हूँ। M.D.U. यूनिवर्सिटी में M.Phil और Ph.D की प्रवेश परीक्षाएं हुई थी, तो उसके प्रश्न पत्र में चार सेट थे। आज हम उसके ए सेट के पहले पचास प्रश्नों को करेंगे, जो कि इस प्रकार हैं। इसमें पहला प्रश्न है, दृग उर्झत टूटत कुटुम जूरत चतुरचित प्रीति, परत गाढ़ दुर्जन ये दई नहीं यह रीति। इस दोहे में कौन सा अलंकार है? विरोधाभास, विषम, व्यतिरेक, असंगति। तो दोस्तों इसका उत्तर है असंगति। दूसरा प्रश्न है, तुलसीदास कृत विनय पत्रिका की रचना किसमें हुई है? संस्कृत में, अवधी में, ब्रजभाषा में, ठेठ अवधी में। तो दोस्तों इसका उत्तर है ब्रजभाषा में। महाभारत की कथा पर आधारित नाटक है आम्रपाली, चंद्रगुप्त, एक और द्रोणाचार्य, अंधायुग। तो दोस्तों इसका उत्तर है अंधायुग। वैसे आप सोच रहे होंगे कि एक और द्रोणाचार्य जो नाटक है उसमें भी जो है महाभारत की कथा का वर्णन किया गया है, परंतु उसमें जो मुख्य कथा है वह आधुनिक काल की चलती है और अंधा युग में पूरी की पूरी कथा जो है वो महाभारत की चलती है। तो अब हम आते हैं प्रश्न नंबर चार पर, जो इस प्रकार है, ठकुरी बाबा को धरती से इतना प्रेम क्यों है? क्योंकि उन्हें धन चाहिए, क्योंकि उन्हें स्वर्ग नहीं चाहिए, क्योंकि उन्हें परिवार चाहिए, क्योंकि वे लालची हैं। तो दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, क्योंकि उन्हें स्वर्ग नहीं चाहिए। प्रश्न नंबर पांच, हिंदी में इंटरव्यू साहित्य के परिवर्तन का श्रेय किन्हें जाता है? बनारसी दास चतुर्वेदी को, विष्णु प्रभाकर को, रामधारी सिंह दिनकर को, पांडे बेचन शर्मा उग्र को। तो दोस्तों इसका उत्तर है बनारसी दास चतुर्वेदी को। प्रश्न नंबर छह, इनमें कौन सी रचना जैन साहित्य के अंतर्गत आती है? बीसलदेव रासो, हमीर रासो, भारतेश्वर बाहुबली रास, परमाल रासो। तो दोस्तों इसका उत्तर है भारतेश्वर बाहुबली रास। इनमें किन्हें रीति मुक्त कवि माना जाता है? मतीराम को, केशवदास को, बिहारी लाल को, आलम को। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, आलम को। प्रश्न नंबर आठ इस प्रकार है, प्रशासनिक कार्यों में कैसे हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाता है? लालित्यपूर्ण हिंदी भाषा का, प्रयोजनमूलक हिंदी भाषा का, सरल हिंदी भाषा का, कलिष्ठ हिंदी भाषा का। तो इसका उत्तर है प्रयोजनमूलक हिंदी भाषा का। अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं प्रश्न नंबर नौ को, जो कि इस प्रकार है, शिव शंभु के चिट्ठी सर्वप्रथम किस पत्रिका में प्रकाशित हुए थे? साहित्य में, अनुशीलन में, भारत मित्र में, हिंदी विद्यापीठ में। तो दोस्तों इसका उत्तर है भारत मित्र में। प्रश्न नंबर दस, अज्ञेय को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था?
आंगन के पार द्वार, नदी के द्वीप, त्रिशंकु, आत्मनेपद। तो दोस्तों, इसका उत्तर है आंगन के पार द्वार। प्रश्न नंबर ग्यारह, हजारी प्रसाद द्विवेदी मिस कैथराइन को दीदी कहते थे। तो यहाँ दीदी शब्द का क्या अर्थ है? माँ, बहन, नानी, दादी। तो दोस्तों, इसका उत्तर है दादी। इनमें कौन सा नाटक समस्या नाटक है? मादा कैक्टस, सिंदूर की होली, मिस्टर अभिमन्यु, आधे अधूरे। तो दोस्तों, इसका उत्तर है सिंदूर की होली। हिंदी में लोकप्रिय उपन्यास शब्द कहाँ से आया है? मराठी से, तमिल से, बंगला से, पंजाबी से। तो दोस्तों, इसका उत्तर है बंगला से। प्रश्न नंबर चौदह, इनमें कौन से कवि ताल सप्तक के हैं? केदारनाथ सिंह, नंदकिशोर आचार्य, गिरजा कुमार माथुर, धर्मवीर भारती। तो इसका उत्तर है गिरजा कुमार माथुर। प्रश्न पंद्रह, हल चलाने और भेड़ चराने वाले प्राय स्वभाव के साधु होते हैं, यह वाक्य किस पाठ से लिया गया है? रामलीला, आचरण की सभ्यता, देवकुल, मजदूरी और प्रेम। तो इसका उत्तर है मजदूरी और प्रेम। इनमें काव्य हेतु कौन सा है? शक्ति, ऊर्जा, बल, साहस। तो इसका उत्तर है शक्ति। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर सत्रह, प्रेमचंद घर में पुस्तक के रचयिता का नाम है अमृत राय, शिवरानी देवी, गोपाल राय, कमल किशोर गोयंका। तो इसका उत्तर है शिवरानी देवी। इनमें कौन नवनाथ में नहीं आते हैं? नवनाथ जो आदिकाल में नाथ परंपरा चली थी उसमें जो नौ नाथ थे, तो इसमें हमें बताना है कि कौन सा है ऐसा व्यक्ति है जो कि उन नौ नाथों में शामिल नहीं था। भीमनाथ, नागार्जुन, विश्वनाथ, सत्यनाथ। तो दोस्तों, इसका उत्तर है विश्वनाथ। प्रश्न नंबर उन्नीस, अवर्ण का उच्चारण कहाँ से होता है? नासिका से, दंत से, ओष्ठ से, कंठ से। तो आप इसे बोलकर भी देख सकते हैं अ। तो जब हम अ बोलते हैं तो हमारा कंठ सक्रिय रहता है, तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, कंठ से। इनमें कौन सी रचना विद्या विधा की दृष्टि से, यहाँ पर मिसप्रिंट है, विद्या नहीं विधा होगा, विधा की दृष्टि से एकांकी है? अंडे के छिलके, जंगल के जीव, मादा कैक्टस, आखिरी चट्टान तक। तो इसका उत्तर है अंडे के छिलके। प्रश्न नंबर इक्कीस इस प्रकार है, इनमें तुलसीदास की मित्रता किसने थी? अकबर से, टोडरमल से, रसखान से, सूरदास से। तो इसका उत्तर है टोडरमल से। रुद्र संप्रदाय के संस्थापक थे श्री राम अनुचार्य, श्री निम्बार्काचार्य, श्री विष्णु स्वामी, श्री माधवाचार्य। तो दोस्तों, इसका उत्तर है श्री विष्णु स्वामी। प्रश्न नंबर तेईस, वर्ड्सवर्थ ने लिरिकल बैलेड्स की रचना किसके साथ की थी? Keats, T S Eliot, Shelley, Coleridge. तो दोस्तों इसका उत्तर है कोलरीज। केंद्रीय हिंदी संस्थान कहाँ है? आगरा में, लखनऊ में, पटना में, अलीगढ़ में। तो इसका उत्तर है आगरा में। अब हम आगे देखते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस, तुलसीदास के पुत्र का क्या नाम था? कमलापति, रमापति, तारापति, उमापति। तो इसका उत्तर है तारापति। कारण के रहते हुए भी कार्य के ना होने पर कौन सा अलंकार होता है? वक्रोक्ति, विशेषोक्ति, अतिशयोक्ति, समाओक्ति। तो इसका उत्तर है विशेषोक्ति। प्रश्न नंबर सत्ताईस, इनमें कौन सी रचना विधा की दृष्टि से आत्मकथा है? प्राणों का सौदा, जिंदगी मुस्काई, सिंह अवलोकन, स्मृति की रेखाएं। तो इसका उत्तर है सिंह अवलोकन। इनमें द्विगुण व्यंजन कौन सा है? ड़, व, श, ड़। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, ड़। अब हम आगे देखते हैं प्रश्न नंबर उनतीस, मल्लिका किस नाटक की नायिका है? ऑप्शन नंबर एक, आषाढ़ का एक दिन, स्कंदगुप्त, कोणार्क, अजातशत्रु। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, आषाढ़ का एक दिन। किन्होंने कहा कि प्रत्यय परम सत्य है? होमर, प्लेटो, अरस्तु, क्रोंचे। तो इसका उत्तर है प्लेटो। दुबला बाबू किस कहानी का पात्र है? राही, सिक्का बदल गया, अमृतसर आ गया, चीफ की दावत। तो दोस्तों इसका उत्तर है अमृतसर आ गया। हिंदी शब्द अनुशासन के लेखक हैं आचार्य रामलोचन शरण, पंडित कामता प्रसाद गुरु, आचार्य शिव पूजन सहाय, पंडित किशोरी दास वाजपेयी। तो दोस्तों इसका उत्तर है किशोरी दास वाजपेयी। आगे प्रश्न नंबर तैंतीस, हिंदी के में निबंधों के परिवर्तन का श्रेय किन्हें दिया जाता है? प्रताप नारायण मिश्र को, भारतेंदु हरिश्चंद्र को, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी को, आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। तो इसका उत्तर है भारतेंदु हरिश्चंद्र को। काव्य की कितनी शब्द शक्तियां हैं? तीन, चार, दो, पांच। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, तीन। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर पैंतीस, बाबू तोताराम किस युग के रचनाकार हैं? द्विवेदी युग, छायावाद युग, भारतेंदु युग, प्रगतिवादी युग। तो इसका उत्तर है भारतेंदु युग। इनमें कौन सी रचना चंपू काव्य है? गुरुकुल, साकेत, पंचवटी, यशोधरा। तो दोस्तों इसका उत्तर है यशोधरा। इनमें अपभ्रंश के प्रभाव से मुक्त कौन सी रचना है?
राउलवेल, वसंत विलास, श्रावकाचार, वर्ण रत्नाकर। तो दोस्तों इसका उत्तर है वसंत विलास। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर अड़तीस, फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ था? कलकत्ता, दिल्ली, पटना, लखनऊ। तो इसका उत्तर है कलकत्ता। इनमें प्रेमचंद का निबंध संग्रह है अशोक के फूल, प्रिय नीलकंठी, साहित्य का उद्देश्य, जड़ की बात। तो दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, साहित्य का उद्देश्य। मृगावती के रचयिता हैं जायसी, उस्मान, मंझन, कुतबन। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, कुतबन। श्री संप्रदाय के आचार्य हैं श्री माधवाचार्य, श्री रामानुजाचार्य, श्री विष्णु स्वामी, श्री निम्बार्काचार्य। तो दोस्तों इसका उत्तर है श्री रामानुजाचार्य। यस, आगे हम देखते हैं प्रश्न नंबर बयालीस, ग्रियर्सन ने आदिकाल का नामकरण किया चारण काल, वीर गाथा काल, आदिकाल, वीर काल। तो दोस्तों इसका उत्तर है चारण काल। शिक्षा जगत में व्याप्त भ्रष्टाचार पर आधारित नाटक है भारत दुर्दशा, अंधेर नगरी, एक और द्रोणाचार्य, संग्राम। तो इसका उत्तर है एक और द्रोणाचार्य। आगे हम देखते हैं प्रश्न नंबर चौवालीस, गद्य जीवन संग्राम की भाषा है, यह कथन किसका है? प्रेमचंद का, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का, जयशंकर प्रसाद का या निराला का? तो दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, निराला का। किस कवि की रचना आदि ग्रंथ में संकलित है? तुलसीदास, सूरदास, नाभादास, रस खान। तो दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर दो, सूरदास। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर छियालीस, वल्लभाचार्य का दार्शनिक मत है शुद्ध अद्वैत, द्वैताद्वैत, द्वैतवाद, अद्वैतवाद। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर एक, शुद्ध अद्वैतवाद। इनमें कौन से कवि दूसरा सप्तक के हैं? स्वदेश भारती, केदारनाथ सिंह, हरिनारायण व्यास, अवधेश कुमार। तो दोस्तों इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर तीन, हरिनारायण व्यास। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर अड़तालीस, कबीर ग्रंथावली के संपादक है हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामकुमार वर्मा, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, श्याम सुंदर दास। तो इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर चार, श्याम सुंदर दास। कौन सा क्रम सही है? उपेंद्रनाथ अश्क, ठेले का हिमालय। इसमें हमें यह बताना है कि जो लेखक और रचना का नाम है क्या वह सही है या नहीं। अगर हम वैसे ठेले के हिमालय की बात करें तो यह धर्मवीर भारती की रचना है। महादेवी वर्मा और कंकाल, तो कंकाल जयशंकर प्रसाद की रचना है। प्रेमचंद माटी की मूर्ति, माटी की मूर्ति राम वृक्ष बेनीपुरी जी की रचना है। आगे नदी के द्वीप, तो ऑप्शन नंबर चार इसमें सही है।
ल वर्ण का उच्चारण स्थान है, आप बोलकर भी देख सकते हैं ल। जब हम ल बोलते हैं तो हमारी जीभ का आगे वाला भाग हमारे दांत को लगता है, तो इसका उच्चारण स्थान है दंत। तो इस प्रकार मेरी वीडियो आज की यहीं पे समाप्त होती है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।